हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे एक और वीडियो में। आज का जो टॉपिक होने वाला है वो होने वाला है 8 july 2023 के current affairs. तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं, पर इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक लाइक कर लें, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। और अभी हम सब 8 july 2023 के आज current affairs देखेंगे। काफ़ी हम सब समय से पीछे चल रहे हैं क्योंकि आज 14 जुलाई है और हम सब आज 8 जुलाई का ही current affairs देख रहे हैं। तो मैं एक दो दिन में जल्दी जल्दी वीडियो लाकर उस डेट को रीच कर लूँगा, ठीक है। तो सेम डेट और सेम current affairs आएगा, तो एक दो दिन में हम सब उस टारगेट को रीच कर लेंगे, ठीक है। जो पाँच छः दिन पीछे चल रहे हैं उसको रीच कर लेंगे, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की। और बिहार current affairs का सेट नंबर चौदह का वीडियो कल आपको मिलेगा, तो शाम तक आपको मिलेगा, तो उसके लिए भी आप सब तैयार रहेंगे। फिलहाल 8 july 2023 के current affairs में पहला क्वेश्चन है, असम में लोकसभा एवं विधानसभा सीटों का परिसीमन का कार्य 1 जनवरी 2023 से शुरू किया गया है। इसके लिए किस वर्ष की जनसंख्या को आधार बनाया गया है? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर जनगणना 2011, दूसरा है जनगणना 2001, तीसरा है जनगणना 1971 और चौथा है जनगणना उन्नीस सौ इक्यानवे। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा तो पहला का दूसरा नंबर जनगणना 2001 को आधार बनाया गया है। असम में पुनः परिसीमन का कार्य कानून एवं न्याय मंत्रालय के अनुरोध पर किया गया है, ठीक है। बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। सेकेंड क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह के कितने निर्जन द्वीपों का नाम सरकार ने परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखा है? तो ये एक बहुत बढ़िया इनिशिएटिव है हमारे शहीदों को याद करने के लिए। उनके द्वारा जो सेक्रीफाइस हमारे कंट्री के लिए किया गया है उनको हमेशा नमन करने के लिए ये बहुत अच्छा स्टेप है। तो आपको बताना है कि कितने द्वीपों को सरकार ने परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पे रखा है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर बाईस द्वीप, दूसरा है तेईस द्वीप, तीसरा है इक्कीस द्वीप और चौथा है पच्चीस द्वीप। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका दूसरा का तीसरा नंबर इक्कीस द्वीप। तो इसमें कुछ का नाम भी हम सब जान लेते हैं जो चेंज हुआ है। पहला द्वीप है I N A N तीन सौ सत्तर का नाम था और ये किनके नाम पे रखा गया है? तो मेजर सोमनाथ शर्मा। उसके बाद I N A N तीन सौ आठ का नाम सूबेदार कैप्टन करम सिंह के नाम पे रखा गया है। इससे पहले 2018 में भी आ, कुछ द्वीपों के नाम चेंज हुए थे, तो उसे भी आप स्मरण रखेंगे। एक तो रॉस द्वीप का नाम हमारे स्वतंत्रता सेनानी, महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पे रखा गया। फिर नील द्वीप शहीद द्वीप के नाम से कहलाता है और हेवलॉक द्वीप को स्वराज द्वीप कहा गया था। ये 2018 का कहानी है और दो इंपॉर्टेंट द्वीप जिनके नाम पे बदला गया है वो मैं ऊपर आपको बता दिया, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तीसरा क्वेश्चन है, गुजरात विधानसभा चुनाव में पांच सीटों के साथ 12% मत प्राप्त करके आम आदमी पार्टी को राष्ट्रीय स्तर पर पार्टी का दर्जा मिल गया। वर्तमान में भारत में कितने राष्ट्रीय पार्टी हैं? ठीक है, आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर नौ पार्टी, दूसरा है आठ पार्टी, तीसरा है सात पार्टी और चौथा है ग्यारह पार्टी। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा का पहला नंबर नौ पार्टी, ठीक है। तो अभी भारत में राष्ट्रीय स्तर पर नौ पार्टी है, इसे आप याद रखेंगे।
वर्तमान में नौ पार्टी कौन कौन से हैं? एक तो हो गया आम आदमी पार्टी, इसके अलावा आठ दल और हैं। ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस, फिर भारतीय जनता पार्टी जो बीजेपी बोलते हैं, फिर बहुजन समाज पार्टी, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी तथा नेशनल पीपुल्स पार्टी। ठीक है, तो अभी तक टोटल मिलाकर नौ पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, बढ़ते हैं चौथे क्वेश्चन की ओर। भारत और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण 16 का आयोजन कहाँ हुआ? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर जबलपुर भारत, दूसरा है सलझंडी नेपाल, तीसरा है देहरादून भारत और चौथा है काठमांडू नेपाल। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा चौथा का दूसरा नंबर सलझंडी नेपाल। ठीक है, तो हर एक साल भारत और नेपाल के बीच सूर्य किरण अभ्यास होता है और ये इसका सोलहवां संस्करण था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पांचवा है जमनालाल बजाज पुरस्कार 2022 भारत के बाहर गांधीवादी विचारों व जीवन मूल्यों के प्रसार के लिए किसे प्रदान किया गया? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर डॉक्टर ओगिराट यूनान व डॉक्टर वालिद सियावी, ये लेबनान के हैं। दूसरा है मनसुख भाई प्रजापति, ये भारत के हैं। तीसरा है सोफिया साइक, ये भारत के हैं। चौथा है नीलेश देसाई, ये भी भारत के हैं। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा आपका पांचवा का पहला नंबर डॉक्टर ओगिराट यूनान व डॉक्टर वालिद सियावी, जो लेबनान के रहने वाले हैं। ठीक है, तो जमनालाल बजाज पुरस्कार चार श्रेणियों में दिया जाता है, अभी आगे हम सब जानेंगे। तो जमनालाल बजाज पुरस्कार चार श्रेणियों में दिया जाता है, एक हमसे पहले देख चुके हैं। दूसरा है रचनात्मक कार्यों के लिए नीलेश देसाई को मिला, क्योंकि इन्होंने मध्य प्रदेश के भील समुदाय के उत्थान के लिए कार्य किया था। दूसरा है ग्रामीण विकास हेतु विज्ञान एवं तकनीक के इस्तेमाल के लिए, तो ये मिला है मनसुख भाई प्रजापति को गुजरात में चिकनी मिट्टी से बर्तन बनाने को आधुनिक रूप देने के लिए। उसके बाद तीसरा है महिलाओं और बच्चों की कल्याण व उन्नयन के लिए जानकी देवी पुरस्कार, ये सोफिया सयाक को मिला है। ठीक है, और ये भी भारत की रहने वाली है। जमनालाल बजाज पुरस्कार की स्थापना 1977 में गठित जमनालाल बजाज फाउंडेशन द्वारा 1978 में हुई थी। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 हिंदी भाषा के लिए बद्री नारायण को उनके कविता संग्रह तुमाडी के शब्द के लिए दिया गया है। आपको बताना है कि साहित्य अकादमी पुरस्कार कितने भाषा में दिया जाता है। आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 24, दूसरा है 23, तीसरा है 20 और चौथा है 19। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सिक्स का पहला नंबर 24। चलिए इसके बारे में कुछ जानते हैं। साहित्य अकादमी पुरस्कार संविधान की आठवीं अनुसूची के 22 भाषाओं के अलावा अंग्रेजी व राजस्थानी सहित कुल 24 भाषाओं में दिया जाता है। तो अभी तक 23 भाषा में 2022 का पुरस्कार दिया जा चुका है, बंगाली में अभी बचा हुआ है। ठीक है, तो उसमें भी मिल जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
सातवां क्वेश्चन है, मिसेज वर्ल्ड 2022 का ताज किसने जीता? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर सरगम कौशल, दूसरा है पॉलिनेशिया, तीसरा है सेलिन फोर्ड, चौथा है नदीम अयूब। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा सेवन का फर्स्ट नंबर सरगम कौशल, और ये भारत की है, ठीक है। तो Sargam Kaushal is the right answer. बढ़ते हैं आठवें क्वेश्चन की ओर। आठवां क्वेश्चन है, मिस अर्थ 2022 का पुरस्कार किसने जीता? तो पहला ऑप्शन है मीना सुई चोई, ये दक्षिण कोरिया की है। दूसरा है सेरिडान, ये ऑस्ट्रेलिया की है। तीसरा है नदीन अयूब, ये फिलिस्तीन की है। चौथा है एंड्रिया एग्यूलेरा, ये कोलंबिया की है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आठवां का पहला नंबर मीना सुई चौ, दक्षिण कोरिया, ठीक है। अब ये जो तीन नाम आप देख रहे हैं, दूसरा, तीसरा और चौथा ऑप्शन, तो इन्होंने भी कुछ अवार्ड जीता है, मैं आपको बताता हूं। तो सेरिडॉन जो ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली है, इन्होंने जीता है मिस अर्थ एयर अवार्ड, ठीक है, मिस अर्थ एयर अवार्ड याद रखेंगे। तीसरा ऑप्शन है नदीन अयूब जो फिलिस्तीन की रहने वाली है, इन्होंने जीता है मिस अर्थ वाटर अवार्ड, ठीक है। और चौथा नंबर है एंड्रिया एग्यूलेरा, ये कोलंबिया की है और इन्होंने जीता है मिस अर्थ फायर अवार्ड, ठीक है। तीनों, तो दूसरा नंबर हो गया आपका मिस अर्थ एयर, तीसरा हो गया मिस अर्थ वाटर और चौथा हो गया मिस अर्थ फायर। और सिर्फ मिस अर्थ 2022 का पुरस्कार जीता है मीना चुई, सॉरी मीना सुई चोई, ठीक है, जो दक्षिण कोरिया की रहने वाली है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नाइन नंबर क्वेश्चन है, चंद्रयान थ्री का प्रक्षेपण किस दिन किया जाएगा? आपका ऑप्शन है फर्स्ट नंबर 15 जुलाई 2023, दूसरा है 14 जुलाई 2023, तीसरा है 17 जुलाई 2023 और चौथा है 18 जुलाई 2023। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा नाइन का दूसरा नंबर 14 जुलाई 2023। क्योंकि आज ये वीडियो 14 जुलाई को रिकॉर्ड हो रही, तो आज ही के दिन आज मैं लाइव देख रहा था चंद्रयान थ्री का जो प्रक्षेपित हो रहा था, तो इस पे मैं डेडिकेट वीडियो एक लाऊंगा, ठीक है, आप सबके लिए, तो बने रहिएगा। तो नाइन का टू नंबर हो गया 14 जुलाई 2023। बढ़ते हैं 8 जुलाई 2023 के आखिरी current affairs की ओर। क्वेश्चन नंबर टेन है, फिजी के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? आपके ऑप्शन है फर्स्ट नंबर सितविनी राबुका, दूसरा है फ्रैंक बेनी मारामा, तीसरा है मेरी बारा, चौथा है जस्टिन फ्रैंक। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा दसवां का पहला सितविनी राबुका, और फिजी की राजधानी होती है सुवा, ठीक है। तो ये था 8 जुलाई 2023 के अति महत्वपूर्ण current affairs, जिसमें हम सिर्फ 10 क्वेश्चन देखते हैं और जिस क्वेश्चन में एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता होती है वहां पे मैं एक्सप्लेन भी कर दूंगा आप सबके लिए। जिसमें नहीं जरूरत पड़ेगी, जिसमें मुझे लगेगा कि ये वन लाइनर से काम चल जाएगा, तो वहां वन लाइनर रहेगा, ठीक है। चलिए जल्दी मिलते हैं 9 जुलाई 2023 के current affairs के साथ। तब तक के लिए थैंक यू. चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक कर लीजिएगा, ठीक है। तो thank you so much, bye bye and take care.